हेलो गाइस, सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे और जबरदस्त होंगे। तो बिहार वालों के लिए गजब सी न्यूज आई है आप सभी के लिए, गजब की अपडेट आई है कि भैया बिहार में इस बार बम्पर भर्ती आई हुई है, मतलब दस हजार प्लस वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। तो ये तो एक पेपर की कटिंग है, इसके बारे में विस्तार से जानेंगे। इसकी ऑफिशियल नोटिस भी आपके सामने आ चुकी है, ठीक है ना। और कुछ अमीन के पद हैं, कुछ अन्य पद हैं जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं। और बिहार की तैयारी के लिए विशेष एक संपूर्ण जो है यहाँ पे चर्चा करने वाला हूं। मतलब इसके बारे में सबसे पहले विस्तार से हम लोग जानेंगे कौन सा फॉर्म है, कैसे भरा जाएगा, कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे कितने लोग अप्लाई कर सकते हैं, किस एज वाले अप्लाई कर सकते हैं, कितनी छूट मिल रही है, क्या क्या मिल रहा है, क्या फीस है, इन सारी चीजों पर वार्ता करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं ये वैकेंसी है कौन सी। तो पहले तो पेपर की कटिंग को देख लेते हैं, उसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑफिशियल न्यूज देखेंगे, जो ऑफिशियल आपकी जो नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है उसके बारे में भी जानेंगे। थोड़ा सा बता दूं मैं, ये अमीन सहित करीब करीब दस हजार एक सौ एक पद की वैकेंसी आपकी निकली है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें बिहार वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार ने अमीन और कानूनगो क्लर्क सहित दस हजार एक सौ एक रिक्त पदों पर भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों के आवेदन मांगे हैं। इन पदों के लिए इच्छुक उम्मीदवार 12 मई 2023 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा ऑनलाइन ही होनी है। भाषा का माध्यम हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों रहने वाला है, तो हिंदी मीडियम अंग्रेजी मीडियम दोनों आराम से दे सकते हैं। बारे में इसके बारे में जानते हैं, चयन प्रक्रिया इसकी क्या रहेगी, कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम रहेगा, इसकी लास्ट डेट क्या है, शैक्षिक योग्यता क्या है, वेतन कितना रहने वाला है, ठीक है ना, इसमें क्या आपकी आवेदन शुल्क क्या है। तो वेतन की बात अगर मैं करूं तो थोड़ा सा वेतन बता देता हूं। यहाँ पे वेतन इसकी जो स्टार्टिंग है वो पच्चीस हजार से दिया गया है। यहाँ पे पच्चीस हजार से क्या बोलेंगे कहेंगे सर यहाँ पे जो वेतन दिया गया है वो आपका पच्चीस हजार से लेकर के फिफ्टी नाइन थाउजेंड का दिया गया है। कितना? फिफ्टी नाइन थाउजेंड तक का ये आपका वेतन दिया गया है, ठीक है ना। इसकी जो आवेदन शुल्क है, अगर मैं आवेदन की बात करूं तो ये आठ सौ रुपए है। अभी डिटेल में जानते हैं इसको, देखिएगा। ये है आपकी जिसमें एक जो एज लिमिट आपकी मांगी गई है वो कितनी मांगी गई है, बोलेंगे सर एक जनवरी 2023 से आपकी होनी चाहिए, ठीक है ना। कितनी होनी चाहिए? मिनिमम आपकी 18 ईयर होनी चाहिए अमीन और कानूनगो पोस्ट के लिए, मैक्सिमम आपकी 14 ईयर होनी चाहिए अमीन और कानूनगो के लिए। अगर यहीं पे मैं बात करूं आ, क्या कहते हैं क्लर्क और एसओ के लिए, तो 21 से 40 होनी चाहिए मैक्सिमम। 21 वर्ष से कितनी होनी चाहिए? 40 होनी चाहिए। जो भी आपकी एससी एसटी ओबीसी के आधार पे जो छूट दी जा रही है, छूट आपकी वैसे ही होंगी जैसे आपको हमेशा मिलती आई है, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट डेट्स इनकी जान लेते हैं, कब कब आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है ना, कैसे आप फॉर्म अप्लाई करेंगे, थोड़ा सा इसके बारे में भी जानते हैं। जो आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स निकल के आ रही है वो कौन सी है, बोलेंगे सर एप्लीकेशन बिगिन मतलब जब से स्टार्ट हो रहा है तेरह अप्रैल दो हजार तेईस से ये स्टार्ट हो चुका है, ठीक है ना। 12 आपका मई तक, मतलब 12 पांच 2023 तक लास्ट अप्लाई ऑनलाइन की डेट है इसकी। जो आप एग्जामिनेशन फीस पे कर सकते हैं वो 12 पांच तक आप पे कर सकते हैं। करेक्शन डेट इसमें आएगी, मान लीजिए आपसे कोई गलती हो गई है तो करेक्शन डेट भी आएगी, जो कि आपकी रहेगी 18 से 20 मई के 2023 के बीच में, ठीक है ना। एग्जाम डेट जो है अभी शेड्यूल नहीं हुई है, जैसे शेड्यूल होगी वो आपको न्यूज दे दी जाएगी। एडमिट कार्ड भी आपका जब एग्जाम शेड्यूल हो जाएगा उसके कुछ दिन पहले एडमिट कार्ड आपको जारी हो जाएगा। जो इसकी फीस है वो जरा सा देख लेते हैं। इसकी जो फीस है जनरल ओबी, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस समान है, आठ सौ रुपए आपको फीस दे होंगे, ठीक है ना। लेकिन जो एससी एसटी और फिजिकल हैंडीकैप है उनके लिए यहाँ पे छूट दी गई है, वो चार सौ रुपए का भरेंगे, मतलब यहाँ पे 50 परसेंट की छूट दी गई आवेदन शुल्क में। तो जो आप लोग आवेदन शुल्क दोगे वो आप लोग जो आपके एससी एसटी और फिजिकल हैंडीकैप है वो कितने, छह सौ, चार सौ रुपए, और जो ओबीसी जनरल और आपका ईडब्ल्यूएस है वो आपके आठ सौ रुपए देंगे, ध्यान रखिएगा। तो ये फीस की बात हो गई, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अभी सिलेबस भी जानेंगे कैसा सिलेबस है, क्या आता है, सबके बारे में जानेंगे, थोड़ा सा पोस्ट के बारे में हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे जो वैकेंसी, टोटल वैकेंसी है वो कितनी है, दस हजार एक सौ एक वैकेंसी है। मतलब हम यहाँ पे कह सकते हैं कि भैया कितनी वैकेंसी है, बोले सर दस हजार प्लस वैकेंसी है बिहार में। मतलब बिहार सरकार अच्छा काम करने की कगार पे, मतलब अच्छा काम कर रही है अभी तो, क्योंकि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है रोजगार। तो अगर युवा बेरोजगार है ना तो फिर मतलब राज्य हमारा पिछड़ता जा रहा है, पिछड़ता जाता है। तो बिहार में ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी वैकेंसी और देनी चाहिए, और और भी विभागों में वैकेंसी आ रही है प्रॉपर। आपकी कुछ वैकेंसी अभी 69 पोस्ट किसी विभाग में निकली है, तो वो सारी चीजें वैकेंसी और अभी आने वाली है, जैसा कि जहां तक हम लोगों की बात हो पाई है अभी और भी वैकेंसी आपकी बिहार में आने वाली है। और आपकी आ, क्या कहते हैं, बाकी कुछ वैकेंसीज आपकी हो भी गई हैं कंप्लीट, मतलब पेपर वेपर हो गए हैं। अभी यहां देखिएगा कुछ के एडमिट कार्ड आने वाले हैं। स्पेशल सर्वे अमीन, जो सर्वे अमीन है ना, सर्वेक्षण वाले जो अमीन है उनकी 8244 पोस्ट है सबसे ज्यादा। यहाँ पे जो सबसे ज्यादा आपको पोस्ट देखने को मिलेंगी, सबसे अधिक वो किसमें आपको देखने को मिलेंगी, वो अमीन में आपको सबसे अधिक पोस्ट देखने को मिलेंगी, 8244 मतलब भर की वैकेंसी होती है। उसके बाद सर्वे क्लर्क आपका आएगा, ठीक है ना, स्पेशल सर्वे क्लर्क 744 पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी। अब देखिए जो सर्वे अमीन का आएगा, स्पेशल सर्वे अमीन, उसकी जो पोस्ट है, मतलब पोस्ट के लिए जो आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, जो आपकी क्वालि मतलब क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, वो कौन सी, बोले सर डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग में आप बीटेक वगैरह हो, ठीक है ना, या कोई डिप्लोमा आपका होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। उसके बाद आपका स्पेशल सर्वे क्लर्क की अगर मैं बात करूं 744 पोस्ट है।
इसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए, कहीं से कहीं से भी आप बैचलर डिग्री डिग्री है मतलब बीएससी है, बीए है, ठीक है ना, अगर है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद स्पेशल सर्वे कानून गो की वैकेंसी आई है, लोअर पीसेस के अंतर्गत ये भी आती है कानून गो। क्या बोलेंगे, सात सौ अट्ठावन वैकेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे आपको डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग यहाँ भी होना चाहिए, मतलब डिप्लोमा तो होना ही चाहिए, साथ में आपको दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। मतलब कानून गो के लिए डिप्लोमा आपको क्या होना चाहिए, डिप्लोमा के साथ साथ आपका दो साल का कहीं पे आपको क्या कहते हैं एक्सपीरियंस भी आपको दिखाना है। उसके बाद कह रहा है स्पेशल सर्वे असिस्टेंट सेटलमेंट, इसमें क्या होगा, कहेंगे सर ऑफिसर एसओ के लिए है assistant statement officer, assistant state settlement officer SO, इसके लिए आपको बीई होना चाहिए, बीटेक होना चाहिए, सिविल इंजीनियरिंग से ये भी होना चाहिए, और यहां भी आपको दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो जितने लोग भी सिविल इंजीनियरिंग वाले, बीटेक वगैरह वाले हैं, वो आपका इसमें अमीन वगैरह में अच्छे से कर सकते हैं, जिनके पास डिप्लोमा सॉरी जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है। मतलब 8244 पोस्ट पे ये सिविल इंजीनियरिंग वाले सभी लोग अच्छे से पेपर दे सकते हैं। थोड़ा सा इसके बारे में और जानते हैं और डिटेल देखते हैं कौन कौन सी पोस्ट कैसे कैसे किन लोगों के लिए है। तो आप लोगों के लिए ये मैंने दे दिया है, यहाँ पे आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाकर के देख लोगे। स्पेशल सर्वे अमीन के लिए अनरिजर्व जो जनरल वाली है बत्तीस सौ पच्चीस पोस्ट, फिर ईडब्ल्यू एस सात सौ बाईस पोस्ट, नौ सौ सत्रह बीसी ओबीसी है, ईबीएस का है चौदह सौ बाईस। तो इस तरह से करके आपकी सारी डिटेल यहाँ पे दे दी गई है। उसके बाद थोड़ा सा इसके पेपर के बारे में जानते हैं, इसके बारे में और जानते हैं, जो छूट के बारे में जानते हैं, आयु सीमा क्या होनी चाहिए। कई लोग कहते हैं कि सर अभी जो क्या कहते हैं आपका कोविड वगैरह की वजह से थोड़ा सा छूट मिलना चाहिए, देखते हैं कुछ छूट दी गई है या नहीं। तो विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी पद के लिए न्यूनतम आयु एक जनवरी 2023 को 21 वर्ष का होना चाहिए। सर्वेक्षण कानून गो पद के लिए आपको 18 वर्ष का होना चाहिए एक जनवरी को। अमीन पद के लिए आपको 18 वर्ष होना चाहिए, ठीक है ना, ये साफ साफ लिखा है। और आपका क्या बोलते हैं लिपिक के लिए जनरल वाले 21 होने चाहिए। उसके बाद अधिकतम सीमा, समय सीमा जो छूट है वो राज्य सरकार द्वारा निर्धारित की जाएगी। आयु की अधिकतम सीमा 1 जनवरी 2023 के प्रभाव से माना जाएगा, ये याद रखिएगा। अनारक्षित पुरुष को सैंतीस वर्ष होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग के लिए आ, क्या कहते हैं अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिला 40 वर्ष, अनारक्षित वर्ग महिला 40 वर्ष, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति 42 वर्ष, ठीक है ना। ये आपकी जो छूट वगैरह है, अधिकतम सीमा कितनी है वो दी गई है। उसके बाद थोड़ा सा इसके पाठ्यक्रम पे भी जानेंगे। जो परीक्षा होगी वो आपकी ऑनलाइन परीक्षा होगी, सभी लोग याद रखेंगे। कैसी होगी ऑनलाइन परीक्षा होगी, क्या क्या सिलेबस है आपका, उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये आपकी ऑनलाइन परीक्षा होने वाली है, ठीक है ना।
ऑनलाइन परीक्षा होगी। अच्छा, नॉर्मलाइजेशन होगा, मान लीजिए कई सारी शिफ्ट में होगा तो नॉर्मलाइजेशन भी होगा यहाँ पे। नॉर्मलाइजेशन के बाद मार्क्स निर्धारित होंगे यहाँ पे। जो ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा होगी वो इसकी अवधि होगी दो घंटे में, दो घंटे और पंद्रह मिनट, कितना टू पॉइंट फिफ्टीन आवर्स कर सकते हैं, फिफ्टीन आवर्स ऐसे, ठीक है ना, मतलब दो घंटे पंद्रह मिनट। उसके बाद कह रहा ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा के सभी प्रश्न, सभी सौ प्रश्नों को पद कोड संख्या, मतलब पद कोड संख्या वो विभाजित करेंगे चार और एक दो तीन चार के माध्यम से, ठीक है ना। एक खंड में 150 प्रश्न पूछा जाएगा। इन प्रश्नों के स्तर पर प्रश्न खंड एवं प्रत्येक प्रश्न खंड में पूछे गए प्रश्नों की संख्या निम्नवत होगी, जैसा कि बताया गया है। आप ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा देखिएगा, थोड़ा सा और बात करते हैं, थोड़ा सिलेबस पे जानते हैं कि इसका पाठ्यक्रम आप लोगों का क्या होगा। तो इसका जो पाठ्यक्रम है उस पर थोड़ा सा जरूर फोकस करिएगा कि किस किस कहां से कितने आपके क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है ना, किस किस सेगमेंट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, और इसका विस्तार जो एक्सप्लेनेशन किया गया है वो नोटिफिकेशन में आपका दे दिया गया है, ठीक है ना। नोटिफिकेशन मैं यहाँ पे डलवा दूंगा, सभी लोग UP Sangam by MD classes को ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल को, वहां पे नोटिफिकेशन आपको प्रॉपर मिल जाएगा। विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए सिविल इंजीनियरिंग होनी चाहिए आपकी, जिसमें सिविल इंजीनियरिंग में पिछहत्तर क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, मतलब आपके सब्जेक्ट से जो सिविल इंजीनियर है उससे पिछहत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद कह रहा है दूसरा पेपर आपका, ये पहला पेपर हो गया, उसके बाद दूसरा पेपर जनरल स्टडी मतलब जीएस पूछी जाएगी, जिसके 25 क्वेश्चन आपके होंगे, जो स्नातक स्तर के होंगे, मतलब बैचलर स्तर के होंगे। उसके बाद कानून गो में अगर हम बात करें तो सिविल इंजीनियर जो आपका मतलब जो आपकी डिप्लोमा है उसमें से 75 क्वेश्चन और सेम 25 क्वेश्चन, तो जो आपके सब्जेक्ट हैं जैसे जनरल स्टडी यहाँ पे। अब उसके बाद सर्वेक्षण लिपिक में थोड़ा सा चेंज हो जाता है, यहाँ पे सर्वेक्षण अमीन में भी वही हाल है, सिविल इंजीनियरिंग में 75 पूछेगा और 25 जनरल स्टडी के पूछेगा। लेकिन जब आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे विशेष सर्वेक्षण लिपिक में, ठीक है ना, तो लिपिक में क्या होगा बोले सर, यहाँ पे जनरल नॉलेज पूछा जाएगा 150 क्वेश्चन, जिसमें से जीएस के होंगे 100, जीएस के 50 क्वेश्चन होंगे, मैथमेटिक्स के 50 क्वेश्चन होंगे और मेंटल एबिलिटी मतलब रीजनिंग के आपके 50 क्वेश्चन होंगे। तो जीएस मैथ्स और रीजनिंग 50-50 मिला करके 150 आपके ये आपके पेपर बनेगा। ये इसका है विशेष सर्वेक्षण लिपिक का, ठीक है ना, जिसका पद कोड जीरो फोर है, देखिएगा। तो इसके लिए आपको अलग सिलेबस तैयार करना पड़ेगा, बाकी ये जो है आपके अधिकारी पोस्ट के, इनके लिए आपको अलग सिलेबस तैयार करना पड़ेगा। तो ये सिलेबस है, तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए, बढ़िया से तैयारी कीजिए, जितना प्रैक्टिस हो सके आराम से करिए और बढ़िया से अपना इसमें नाम जो है पुख्ता कीजिए। तो यही जो जानकारी थी आपको आपके सामने मैं लेकर के आया हूं, ठीक है ना। सभी लोग इसी जानकारी को पाने, ऐसी जानकारी को पाने के लिए सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस बार बिहार पे नजर रहेगी हमारी और बिहार में जो भी न्यूज रहेंगी वो आप तक मिलेंगी, जैसे जैसे होगा, जो जो हेल्प हो पाएगी वो यहाँ से की जाएगी। Thank you so much सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। मिलते हैं आपको फिर अगले वीडियो के साथ में। Thank you so much सभी को।